हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग फिर से एक नए सवाल पर बातचीत करेंगे। आधुनिक भारत के इतिहास में कई सारे ऐसे सवाल हैं जो कि आपको बहुत ही आसानी से हल किए जा सकते हैं, बहुत ही आसानी से आप उसका जवाब दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको उस प्रश्न के प्रति समझ विकसित होनी चाहिए। यदि आप प्रश्न को नहीं समझेंगे तो फिर वो सभी सवाल जो आसान होते हुए भी आपके लिए कठिन साबित हो सकते हैं। तो इसी सिलसिले में हम लोग इस सीरीज के माध्यम से कोशिश कर रहे हैं कि आप प्रश्नों को किस तरीके से समझें और उसका उत्तर किस तरीके से दें, ताकि आप बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस एग्जामिनेशन के समय में कर सकें, है ना। मेरे ख्याल से कल जो मैंने आपके साथ सवाल डिस्कस किया था, मुझे उम्मीद है कि आपने उस सवाल को देखा होगा, उसके बारे में समझा होगा, उसको एक बार अपने से खुद से लिखने की कोशिश की होगी, और यदि नहीं लिखा है तो उसे फिर से एक बार चेक कर लीजिएगा, देख लीजिएगा और उसका अभ्यास जरूर कीजिएगा, है ना। answer_writing_practice बहुत बहुत ज़रूरी है, ये आप गांठ बांध लीजिए, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप answer_writing से बचेंगे तो फिर आप सफलता की कदम की ओर आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो आप सफलता की ओर आगे नहीं बढ़ सकते हैं। इसलिए यहाँ पर इस बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है। आज की चर्चा में हम लोग ब्रिटिश सामाजिक सांस्कृतिक नीतियों के कॉन्टेक्स्ट में जो प्रभाव की संभावनाएं रही थी, जो इम्पैक्ट की संभावनाएं रही थी, उन संभावनाओं के आधार पर प्रश्न को समझेंगे और उसके संदर्भ में जो उत्तर का प्रारूप है उसके बारे में चर्चा करेंगे। जो सवाल है दोस्तों, सवाल क्या है? ब्रिटिश सरकार की सामाजिक सांस्कृतिक नीति ने भारतीय समाज को किस प्रकार प्रभावित किया है, है ना, किस प्रकार प्रभावित किया है। देखो यहाँ पर दिलीप लाइव कोड है, है ना, इसको इस तरीके से लिख लीजिए। दिलीप लाइव कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं यदि आप जीएस के कोर्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, जीएस का कोर्स आप करना चाहते हैं तो फिर दिलीप लाइव कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बारे में मैं आपको चर्चा के अंत में एक बार और जानकारी भी दे दूंगा। इन बिटवीन यहाँ पर जो सवाल है, इस सवाल को ध्यान से समझना है। सामाजिक और सांस्कृतिक नीतियां कौन, किसकी नीतियां हैं? तो ये ब्रिटिश सरकार की नीतियां हैं, है ना। और इस नीति का भारतीय समाज पर जो प्रभाव पड़ता है वह क्या है, ठीक है, इसी के संदर्भ में इस प्रश्न के उत्तर में आपको बताना है।
कल जब मैंने आपके साथ चर्चा की थी तो उसमें प्रश्न का जो इंटेंशन था वह ये था कि ब्रिटिश सामाजिक सांस्कृतिक नीतियों और उनके मकसदों को बताइए, उसके उद्देश्य को बताइए, उसके ऑब्जेक्टिव को बताइए, क्या उसका ऑब्जेक्टिव था। इसमें बताया जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है कि साहब यहां पर उद्देश्य नहीं बताइए, यहां पर आप प्रभाव बताइए कि भारतीय समाज पर क्या प्रभाव पड़ा, है ना। तो अब यहां पर हमें इस बात को टटोलने की जरूरत होगी कि जो सामाजिक और सांस्कृतिक नीतियां हैं वे कौन-कौन सी नीतियां अपनाई गई हैं और उनका इंपैक्ट किस तरीके से भारतीय समाज पर पड़ा है। पॉइंट टू बी नोटेड कि यहां पर भारतीय समाज पर प्रभाव की बात की जा रही है, भारत की अर्थव्यवस्था पर प्रभाव की बात नहीं की जा रही है। इसलिए जो आपके उत्तर का डायरेक्शन होगा वह इसी तक सीमित होना चाहिए, उसको विषयांतर नहीं ले जाना है, है ना। यहां पर इस बात का ध्यान रखने की जरूरत है। जब हम सामाजिक और सांस्कृतिक नीति के पर्सपेक्टिव में बात करते हैं तो फिर देखो ये समझो कि आखिर उस समय का जो भारतीय समाज था, जब हम ब्रिटिश औपनिवेशिक काल में 18वीं सदी के आसपास के समय में या फिर 19वीं सदी के आसपास के समय में जब बात करते हैं भारतीय समाज की, तो यह समाज कई सारी कुरीतियों से ओतप्रोत था, है ना। यहां पर बाल विवाह, यहां पर सती प्रथा, है ना, यहां पर विधवा पुनर्विवाह का निषेध, है ना, यहां पर स्त्री शिक्षा की कमी, है ना, ये सभी जो एस्पेक्ट्स हैं, ये सभी एस्पेक्ट्स इस समय दिख-, दिखते हैं भारतीय समाज के अंतर्गत। और जब ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के दौरान में कुछ परिवर्तन किए गए, कुछ कानून लाए गए, जिन कानूनों के बारे में कल मैंने चर्चा की भी थी, उन कानूनों के माध्यम से इन परिप्रेक्ष्यों में कुछ सुधार की गुंजाइशें देखी जाती हैं। जैसे कि जब हम बात करते हैं सती प्रथा के बारे में, तो मैंने आपको कल ही बताया था कि 1829 में, मैं आप पर केवल प्रारूप बता रहा हूं, इसको आप अपने लेवल पर इलेबोरेट कीजिएगा, है ना। और then फिर कक्षा के अंत में मैं एक एक करके जो उत्तर का प्रारूप होना चाहिए, शुरू में क्या होना चाहिए, मेन बॉडी में क्या होना चाहिए और कंक्लूड किस तरीके से करेंगे, वो मैं आपको बता दूंगा। पहले कंटेंट को समझिए कि आखिर इसमें कौन-कौन से कंटेंट का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। तो भारतीय समाज में जो परिस्थितियां थी ये आप बता देंगे कि भाई तत्कालीन भारतीय समाज में इन इन कुरीतियों की स्थिति या उपस्थिति देखी जाती है।
है ना। इस परिप्रेक्ष्य में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के दौरान में कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं, जैसे कि अठारह सौ उनतीस के बारे में आप जिक्र कीजिए, है ना। फिर अठारह सौ तैंतालीस में जिस तरीके से दासता के उन्मूलन के संदर्भ में एक कानून पेश किया गया उसके बारे में बताइए। और दिन फिर अठारह सौ छप्पन में जिस तरीके से विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को लागू किया गया है, और यहाँ पर दो तीन महत्वपूर्ण भारतीय समाज सुधारकों के बारे में भी आप इंडिकेट कर सकते हैं, है ना। जैसे कि अठारह सौ उनतीस में जब सती प्रथा के अगेंस्ट में कानून लाया जाता है तो राजा राम मोहन राय जी की भूमिका बहुत ज़्यादा हो जाती है। वैसे ही विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जब लाया जाता है तो फिर ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी की भूमिका बहुत ज़्यादा हो जाती है, है ना। इन तमाम पक्षों को यहाँ पर आपको इलेबोरेट करना होगा, क्लियर। इसके अलावा जो एक सांस्कृतिक स्तर पर आपको बताने की जरूरत होगी, वह क्या बताने की जरूरत होगी, वह आपको इस तरीके से बताना होगा कि स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, मानवतावाद, तर्कवाद, है ना, वैज्ञानिक सोच का प्रभाव। मेरी बात समझ में आ रही है? और इसके फलस्वरूप जो भारतीय जनमानस का एक हिस्सा एक हिस्सा मध्यम वर्ग के तौर पर उभरता है, तौर पर और बुद्धिजीवी के तौर पर उभरता है, है ना। और इन्हीं में से कुछ समाज सुधारक के तौर पर भी अपनी भूमिका निभाना शुरू करते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से इन इन पक्षों के आधार पर आप कह सकते हैं कि उस दौरान ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियों के माध्यम से जो महत्वपूर्ण कदम उठाए जाते हैं, उन कदमों के अंतर्गत ये ये जो पक्ष हैं, ये ये जो पहलू हैं, ये पहलू महत्वपूर्ण हो जाते हैं। लेकिन इसका अर्थ यह भी नहीं है कि ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियां जो थी सामाजिक और सांस्कृतिक स्तर पर इन नीतियों का जो क्रियान्वयन था, इन नीतियों का क्रियान्वयन बिल्कुल सकारात्मक ही था।
इससे जुड़े हुए कुछ नकारात्मक पक्ष भी थे, उनसे भी अनदेखा नहीं किया जा सकता है। जैसे कि भारत में जो देशी भाषाएं थी, जो वर्नाकुलर लैंग्वेजेस थी, इनको लेकर के ब्रिटिश शासन बहुत अधिक कड़ी कड़ाई से पेश आ रहा आ रहा था और वह नहीं चाहता था कि भारत में जो स्थानीय भाषाएं हैं या फिर जो देशी भाषाएं हैं इनका प्रचार प्रसार हो, और वे अंग्रेजी को बहुत अधिक महत्व दे रहे थे, बहुत अधिक वरीयता दे रहे थे। इसके अलावा कल भी मैंने आपको बताया था कि जातिवाद और संप्रदायवाद को बढ़ावा देने में भी बाद में ब्रिटिश औपनिवेशिक नीति ने बढ़ चढ़ करके पार्टिसिपेट किया था और इसके कारण भारतीय समाज में एक दरार की स्थिति धीरे धीरे पैदा होने लगती है, है ना। तो इन सब पहलुओं को भी आपको बताना होगा, यानी सकारात्मक और नकारात्मक पक्ष दोनों के माध्यम से आप इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। अब इसको यदि हम कंक्लूड करें तो आखिर जब हमको कंक्लूड करना है तो फिर किस तरीके से कंक्लूड करना होगा, ये मैं आपको यहाँ पर जल्दी से बता देता हूँ। शुरुआत में आप जब उत्तर की शुरुआत करें तो भारतीय समाज की तत्कालीन स्थिति को बा, के बारे में आप बताइएगा, जो मैंने आपको पहले ही जिक्र किया। भारतीय समाज की तत्कालीन स्थिति, है ना, जिसमें आप बाल विवाह की स्थिति, सती प्रथा की स्थिति, स्त्री शिक्षा की दयनीय दयनीयता की स्थिति, कन्या भ्रूण हत्या की स्थिति, है ना, इन तमाम कुरीतियों को, इन तमाम निगेटिव एस्पेक्ट्स को आप यहाँ पर बता सकते हैं कि ये चीजें उस समय विद्यमान थी। ठीक है, इसके बाद जो कानून लाए जाते हैं, जो कदम उठाए जाते हैं, उन कदमों के माध्यम से क्या किया जाता है, इसके बारे में आपको बताना होगा, क्या कदम उठाए गए और साथ ही इसमें भारतीयों की क्या भूमिका रही, है ना, भारतीयों की भूमिका। ठीक है, इसी तरीके से यहां पर आपको जो सांस्कृतिक सांस्कृतिक स्तर पर क्या प्रभाव पड़ा, है ना, इसमें आप बताइएगा कि स्वतंत्रता, समानता, तर्कवाद, मानवतावाद, बंधुत्व, वैज्ञानिक सोच, इन सभी को महत्व दिया गया, है ना, और इन सभी के माध्यम से एक ऐसी भावना का विकास होता है जो कि बहुत बड़ी भूमिका निभाता है भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संदर्भ में। और इसमें से एक जो महत्वपूर्ण भूमिका है वह राष्ट्रीयता के स्तर पर, राष्ट्रीय भावना के स्तर पर यहाँ पर दिखती है, राष्ट्रवाद के स्तर पर दिखती है। लेकिन इसमें समय लगता है।
ऐसा नहीं है कि then and there राष्ट्र भावना की की स्थिति या फिर राष्ट्रवाद की स्थिति उभरती है, लेकिन राष्ट्रवाद की भावना की पृष्ठभूमि के तौर पर ये जो फैक्टर्स हैं, ये फैक्टर्स काम करना शुरू कर देते हैं। ये आप अपने उत्तर के अंतर्गत समावेशित कर सकते हैं। और then फिर जो निगेटिव एस्पेक्ट है उसको भी आप बता सकते हैं। उस निगेटिव एस्पेक्ट में आप ये बताइएगा कि वर्नाकुलर भाषा के स्तर पर या फिर वर्नाकुलर लैंग्वेजेस के स्तर पर जो ब्रिटिश सरकार थी वह अपना प्रभाव ज़्यादा चाहती थी। साथ ही इसने जातिवाद, संप्रदायवाद आदि को भी बहुत अधिक प्रश्रय दिया, जिसके माध्यम से इसने फूट डालो और शासन करो की नीति को महत्व दिया और भारतीय समाज में एक दरार पैदा करने की कोशिश की, है ना। ये सारी बातें आप यहाँ पर नकारात्मक स्तर, नकारात्मक प्रभाव के तौर पर भी लिख सकते हैं, है ना, जिसमें आप बता सकते हैं कि किस तरीके से जातिवाद, संप्रदायवाद, है ना, आदि का विकास होता है, है ना। और फिर आप इस उत्तर को कंक्लूड कर सकते हैं कि निष्कर्षतः यह कहा जा सकता है कि ब्रिटिश औपनिवेशिक सामाजिक सांस्कृतिक नीतियों के माध्यम से भारत में एक हद तक सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलता है, सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलता है, लेकिन दूसरी तरफ ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियां निस्संदेह तौर पर अपने हित के लिए शुरू की गई थी, लागू की की गई थी, इसलिए कहीं ना कहीं इसका नकारात्मक प्रभाव भी हमें दिखता है। और इस तरीके से आप इस उत्तर को पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार यह जो प्रश्न है, इस प्रश्न का आप बेहतर उत्तर लिख सकते हैं। और मेरी गुजारिश है, मेरी मेरा रिक्वेस्ट है कि आप इस प्रश्न का उत्तर लिखने की कोशिश कीजिएगा। कल भी मैंने आपको बताया था कि डेढ़ सौ शब्दों में या फिर ढाई सौ शब्दों में उत्तर लिखना होता है और उस हिसाब से आप इस प्रश्न का एक बेहतर उत्तर लिख सकते हैं, है ना। आप डेढ़ सौ या फिर ढाई सौ जो भी आपको लगता है उस हिसाब से आप इस उत्तर को इलेबोरेट करते हुए और आसानी से लिख सकते हैं। आप इसके अलावा एक बात और नोट कर लीजिए कि P2I बैच के अंतर्गत जो एडमिशन्स हैं वो अब बंद हो रहे हैं। 30 सितंबर को इस बैच में अंतिम तिथि निर्धारित की गई है एडमिशन की। यदि आपने अभी तक इस कोर्स को ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों तो जल्दी से इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए। दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए इसके माध्यम से आप इंग्लिश इंग्लिश या हिंदी माध्यम में से किसी भी माध्यम में तैयारी कर रहे हैं तो फिर यह कोर्स आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण जो कोर्स की शुरुआत की गई थी वह भी अब बंद हो रहा है, एडमिशन उसमें क्लोज किया जा रहा है। 30 सितंबर तक ही उसमें एडमिशन ओपन है और इसके अंतर्गत आप 2025 के लिए लॉन्ग टर्म बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। निश्चित तौर पर यह जो कोर्स है, यह कोर्स आपके लिए बहुत ही उपयोगी हो सकता है यदि आप बेसिक लेवल से तैयारी करना चाहते हैं। इसके लिए भी आपको दिलीप लाइव कोड का ही इस्तेमाल करना है और इन दोनों कोर्सेज में आप सुपर लर्निंग सेल का फायदा उठाते हुए कम फी में, कम कीमत पर, कम शुल्क में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो जल्द से एडमिशन लीजिए, आपसे बैच में मुलाकात होगी। और साथ ही यदि आप अपना प्रश्न लिखना चाहते हैं, लिख कर करके मुझे भेजना चाहते हैं, तो फिर आप मुझे इस मेल आईडी पर अपना प्रश्न का उत्तर लिख करके भेज सकते हैं ताकि मैं आपको उसका फीडबैक दे सकूं। और यदि आप मुझसे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो आप ये मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की चर्चा अब हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में एक नए सवाल के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। All the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.